नमस्कार, public Asia न्यूज में आपका स्वागत है। सिसोला के जंगल में बड़े पैमाने पर गौकशी और गौकशों के लिए बड़ा हब बन गया। जानी खुर्द शनिवार की सुबह सिसोला खुर्द के जंगल में गौकशी कर मांस को लेकर गौकश ग्रामीणों में आहट पाकर फरार हो गया। गौकशी की सूचना पर पहुंचे ग्रामीणों में हिंदू दलों के कार्यकर्ताओं ने पुलिस के खिलाफ जमकर हंगामा किया। बफर रजवाया के पास स्थित स्वरूप दास का खेत है। शनिवार की सुबह कुछ किसान अपने अपने घरों से खेतों के लिए जाने के लिए निकले थे। किसान गांव से कुछ दूरी पर पहुंचे ही थे कि चार पांच व्यक्ति संदिग्ध अवस्था में खड़े हुए थे। किसान जैसे ही सुनील सन ऑफ स्वरूप दास के खेत के पास पहुंचे, वहां मौजूद व्यक्ति किसानों को देखकर फरार हो गए और मौके पर एक गौवंश सरकटी अवस्था में दिखाई दिया। किसानों ने देखा कि पास के खेतों में भी गौकशी के बाद बचे अवशेष पड़े हुए थे। कपड़े व छुरी व तराजू भी पड़ा हुआ था। किसानों ने घटना की जानकारी पुलिस को दी। थाना पुलिस के पहुंचने से पहले ही ग्रामीणों की भीड़ लग गई। हिंदू दलों के नेता मौके पर पहुंचे। थाना पुलिस को देख ग्रामीणों में जमकर हंगामा किया। थाना पुलिस ने ग्रामीणों को आश्वस्त किया कि इस संबंध में मुकदमा लिखा जाएगा। दोषियों का पता लगाकर कड़ी कार्रवाई भी की जाएगी। ग्रामीणों में चर्चा है कि जानी क्षेत्र गौकशों में मुफीद बन गया है। वहीं जानी थाना क्षेत्र गोकशी का हब बन गया।
ताज़ा और रोचक खबरों के लिए यूं ही जुड़े रहें हमारे साथ और हाँ, हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे दिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस।